हलो फ्रेंड्स, सैमिन आर्क के अंदर जब हम काम करते हैं, चाहे हम सीवी सैम में काम करें या पीले सैम में, कई बार ऐसा होता है कि इसका हमें कंस्ट्रक्ट का स्कोर चाहिए होता है, जिसको हम फर्दर प्रोसेस मेक्रो में या और कहीं यूज़ कर सकें, तो क्विकली देख करते हैं कि स्कोर को कैसे एक्स्ट्रक्ट करते हैं, तो मैं अपनी फाइल एक बार इसमें एड कर लेता हूँ, SPSS, और मेरी फाइल का नाम है डेमो, डेमो फाइल में मेरे तीन-चैर वेरियेबल हैं, मैंने ज्यादा तर में यही यूज़ की वी है, क्वालिटी, लोयल्टी स्क्रिप्ट में मैंने डाटा लिखा हूँ है, सबसे पहले तो अटेस्ट डाटा, उसके बाद इसका काम ख़तम, मेजर्मेंट मॉडल, क्वालिटी, लोयल्टी, स्क्रिप्ट्ट डिफाइन कर दिये, स्ट्रक्चल मैंने डिफाइन कर दिया, यहां पर पात इसके जो भी आ डॉलर लगाएंगे, तो चेक करें यहां पर, आउट्पूट लिखके जैसे आप डॉलर लगाते हैं, यह कहता है, चक्या चाहिए, इसमें से, इसमें एक है, कंस्ट्रक्ट स्कोर, तो चार वेरियेवल नाम व्यू पर लिखाव है, क्वाल्टी, लोयल्टी, साड्पेक्श तो PLSM measurement structure run किया और इसके अंदर भी वही मिलेगा P4 में मैंने जो summary डाली है या इसी के अंदर आप सिधा देखिए अगर इसी में आप लिखते हैं यहां पे this dollar तो dollar में कहा रहा है अच्छा क्या चाहिए आपको construct outer loading construct score तो construct score के अंदर यह आपका construct score आगया चारो variable का save कर सकते हैं और आगे फिर process macro वगरा में use कर सकते हैं तो यह score हमेशा available होते हैं तभी तो यह MSV, ASV, CR यह सब निकालते हैं तो यह हमेशा available होते हैं R के हर package के अंदर और तरीका यह यह आप run करके dollar लगाए dollar के साथ आपको dollar is something like million dollar thing कितनी चीज़े हैं अब जो भी चाहिए इसमें से ले सकते हैं अच्छे जिसमें यह symbol होता है इसका मतलब इसके पास और भी बहुत सारी चेज़े हैं चैसे यह लगाया dollar यह कराए अच्छे इसमें composite ले सकते हैं So this was about extracting construct score in the same in R. Let's stop here. Thank you.